अगले चुनाव तक मुख्यमंत्री के जिम्मेदारी सर्व सम्मती से आतिसी जी को दी गई है यह जो जिम्मेदारी दी गई है आप सब जानते हैं कि एक विसम परिस्थितियों में जिम्मेदारी देनी पड़ी है क्योंकि जिस तरह से भारतिय जनता पार्टी की केंदर सरकार ने पूरी भारतिय जनता पार्टी ने देश के मानने प्रधान मंत्री जी ने सड्यंत्र करके एजेंसियों का दुर्प्योग करके आम आदमी पार्टी को खत्म करने का दिल्ली की सरकार को देश के अंदर जिस तरह से सरकारों को तोड़ा गया उसी तरह से दिल्ली की सरकार को भी तोड़ने का दिस तरह से अवियान चलाया उन सभी अवियानों को फेल करते हुए आम आदमी पार्टी ने अपनी एक जुटता को विधायकों की एकता को सरकार की स्थिर्ता को और सरकार के कामों को जारी रखा इन्होंने एक कोसिस की कि अर्विन केजरिवाल जेल के अंदर इस्थिफा दे दें और सरकार को गिराया जा सके लेकिन अर्विन केजरिवाल जी ने दिल्ली के लोगों के हितों के लिए दिल्ली के लोगों के काम को जारी रखने के लिए निड़े लिया कि जेल के अंदर हम इस्तिफा नहीं देंगे और जेल से सरकार चलाएंगे और उदोंने सरकार चलाई लेकिन जेल से आने के बाद उन्होंने इंड़ड़ा लिया कि जिस तरह से अरविंद केजरिवाल की जो सबसे बड़ी ताकत है इमानदारी की ताकत उसी इमानदारी की ताकत से अरविंद केजरिवाल जी ने दिल्ली के लोगों के लिए वो काम किया जो आज तक इतिहास में भारत के कोई राजस सरकार नहीं कर पाई लेकिन उनके उपर उस इमानदारी के उपर कीच़ उचाया गया भारती जनता पार्टी की तरफ से और उसको देखते हुए दिल्ली के मुक्मंतरी अरविंद केजरिवाल जी ने जेल से आने के बाद ये दिनड़ा लिया कि देश की सुप्रीम अदालत ने हमें जेल से बाहर कर दिया है लेकिन हम जनता के अलालत में जाएंगे दिल्ली के लोग जब तक दुबारा चुल करके उन्हें अपना समर्थन नहीं देते तब तक दिल्ली का मुक्मंतरी नहीं बनेगे आज इन परिस्थितियों में जब उन्होंने अपना इस्टिफा देने का निड़े लिया आज विधायक दल की बैठक हुई विधायक दल की बैठक में सरोसमती सी निड़े हुआ है कि अगले चुनाओ तक हम चाहते हैं कि ये चुनाओ अक्टूबर नॉमबर में कराए जाए जल्द से जल्द कराए जाए जब तक चुनाओ नहीं होता है अरविंद केज निवाल जी को प्रचंड पहुमत से जनता दिल्ली का मुक्ह मंतरी नहीं बनाती है तब तक के लिए आतिसी जी को दिल्ली के मुक्ह मंतरी के रूप में जिम्मेदारी निभाने के लिए तस्ताव सरोसमती से पारित हुआ है आतिसी जी को दो जिम्मेदारी मुख्य तोर पर सभी विधायकों की तरफ से दी गई पहला कि दिल्ली के दो करोण लोगों के साथ मिल करके भाजपा के सारे रुकाउटों के बावजोद हम काम जारी रखेंगे और दूसरा भारती जनता पार्टी अरविंद केज निवाल के नित्रुत्य में दिल्ली के लोगों को जितने काम किये गए उन सब को रोकना चाती है बिजली फ्री बिजली रोकना चाती है फ्री पानी रोकना चाती है इसकूलों को खराब करना चाती है महला के लिक बंद करना चाती है महलाओं की यात्रा को रोकना चाती है बुजर्गों की तिर्स यात्रा को रोकना चाती है अभी हमने देखा बुजुर्गों की पेंसन रोक दिया पांच माईने तक दूसरी जो जिम्मेदारी उनको दी गई है कि भारती जनता पार्टी के सारे सर्यंत्रों को जो दिल्ली की जनता के काम को रोकने की है उसकी रक्षा करना है हमें कल भी इस भाजपा के सर्यंत्र से हम लड़ रहे थे और इसलिए नए मुख्यमंत्री के जिम्मेदारी है संघर्ष को जारी रखना भाजपा के नेताओं से भाजपा की सर्कार से भाजपा के सर्यंत्रों से दिल्ली के जनता के कामों को सुरक्षित रखना उसकी रक्षा क करना इन दो जिम्मेदारियों को ले करके नई सरकार का गठन होगा सारे चार बजे मुख्यमंत्रे जी अपना इस्तिफा देने के लिए उप राजिपाल के पास जाएंगे और उसके बाद नई सरकार बनाने के दावेदारी विधायत मंडल दल की तरफ से प्रस्तुत की जाए पहले मुख्यमंत्रे जी अपना इस्तिफा देंगे और उसके बाद जो विधान मंडल दल का जो प्रस्ताव है नेता चुनने का वो दावेदारी का प्रस्ताव रखाएंगे दोनों प्रस्ताव अर्विन के जरिवाल जी पहले अपना इस्तिफा देंगे और इस्तिफा दे के बाद जो नई सरकार गठन की दावेदारी है वो भी प्रस्तूत की जाएगा और नए सरकार गठन के लिए दावेदारी भी प्रस्तूत की जाएगी जहां तक नए मंत्री मंदल की बात है उसके बाद जो है पार्टी बैठ करके उसके लिए निड़े लेगे प्रस्तूति मंदल जाएगा अभी आज जो विधायक दल का नेता चुना गया उस दावेदारी को प्राजयपाल के पास प्रस्तूत किया जाएगा कैबिनेट का फैसला गोपाल राये को इस वक्त आप सुन रहे थे गोपाल राये ने बताया कि अंदर क्या बात चीत हुई उन्होंने का कि सरुसमत्ती से अतिशी को विधायक दल का नेता चुन लिया गया शाम साले चार बजे अर्विन केजरिवाल एलजी से मुलाकात करेंगे अपना इस्तिव गई उन्होंने का कि अर्विन के जरिवाल के फिर से चुने जाने तक अतिशी ये जिम्यदारी निभाएंगी और दो बड़ी जिम्यदारी उनको सौपी गई है एक तो ये कि जो रुके हुए काम है उनको जारी रखना उन्होंने का कि बीजेपी नहीं चाहती कि यहां पर फ्री बिजली फ्री पानी की तुविदाएं मिलें बुजर्गों को फ्री यात्रा का आउसर मिलें इन तमाम बाधाओं को पार करके हमें आगे निकलना है और जनता के बीच जाना है Zee News